Hello friends, welcome to my YouTube channel BULL MARKETS. आप सभी को पता होगा कि Infosys के क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स अच्छे नहीं आए थे और यूएस में स्लो डाउन होने के कारण स्टॉक काफी पिट चुका है। आज मैं आपको तीन ऐसे रीजंस बताऊंगा कि क्यों आपको Infosys अभी खरीदना चाहिए लॉन्ग टर्म के लिए। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को एंड तक देखिए। Infosys खरीदने का सबसे पहला रीजन है P ratio. Current P ratio Infosys का है 21.7। अगर हम उसे वन ईयर, थ्री ईयर और फाइव ईयर के एवरेज पी रेशियो से कंपेयर करें तो वन ईयर का एवरेज पी रेशियो है 27.9, थ्री ईयर का 29 है और फाइव ईयर का 25.3 है। इससे यह पता चलता है कि Infosys काफी अच्छे अट्रैक्टिव वैल्यूएशंस पे अवेलेबल है। अगर हम स्टॉक प्राइस की बात करें तो 25% डाउन है अपने 52 वीक हाई प्राइस से। 52 वीक हाई प्राइस था 1673 रुपीस और करंट मार्केट प्राइस है 1250 रुपीस का। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए बाय करना चाहते हो आप इस वक्त थोड़ा पैसा लगा सकते हो Infosys में, और जब कभी भी इसमें गिराव आता है यानी कि 1100 या 1200 के नीचे आ जाता है तो तब आप थोड़ा बल्क बाइंग Infosys में कर सकते हो। Infosys खरीदने का अगला रीजन है नेट प्रॉफिट्स। कंपनी के नेट प्रॉफिट्स फाइनेंशियल ईयर 1920 में 16,600 करोड़ रुपए थे, जो बढ़ के हो चुके हैं फाइनेंशियल ईयर 22-23 यानी कि करंट ईयर में 24,000 करोड़ रुपीस के आसपास। डिस्पाइट यूएस में रिसेशन होने के बावजूद कंपनी के नेट प्रॉफिट्स लास्ट ईयर में काफी अच्छे से ग्रो कर रहे हैं, जो कि एक मुझे पॉजिटिव दिखाई देता है। ऐसे कंपनी जब कभी भी पिट जाते हैं तो वो एक काफी अच्छा मौका होता है, एक अपॉर्चुनिटी आती है आपके पास में जब भी आप बाय कर सके। अगर हम लास्ट फोर इयर्स का सीएजीआर देखें तो 13% से प्रॉफिट ग्रो कर रहे हैं, जो कि एक काफी अच्छा नंबर मुझे दिखाई देता है। अगर हम डिविडेंड यील्ड की बात करें तो 2.70% का डिविडेंड यील्ड है। कंपनी साल में दो बार डिविडेंड पे करती है और जो भी डिविडेंड लवर है तो ये स्टॉक काफी अच्छा दिखाई देता है इस लेवल पे बाय करने के लिए। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए Infosys में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो थोड़ा-थोड़ा पैसा इस लेवल पे लगा दीजिए और जब कभी भी इसमें थोड़ा डिक्लाइन होता है 1100 के आसपास अगर आपको मिल जाए इन फ्यूचर तो यहाँ पे काफी अच्छा इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी मुझे दिखाई देता है। और एक इसमें चीज है कि इसमें एक साल आने वाला एक साल काफी, अ, वॉलेटाइल हो सकता है, यहाँ पे रिटर्न आपका नहीं बनेगा, लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए यानी कि 5 से 7 सालों के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो ये काफी अच्छा अपॉर्चुनिटी है इन्वेस्टमेंट करने का इन-, Infosys के अंदर। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आया हो। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए कि वीडियो कैसा लगा। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.